HALLO बच्चों, आज हम जो क्वेश्चन करने जा रहे हैं वो है हमारा so that the nth roots of unity form a finite abelian group of order n with respect to multiplication. Previous video में हमने बात किया था क्यूब रूट्स ऑफ UNITY, ये देखा था कि हमारा फाइनाइट ABELIAN GROUP होता है कि नहीं, राइट। टेबल का यूज हमने किया, तो मैं इसमें एन ऑर्डर के ग्रुप में भी टेबल का ही यूज करूंगा। सबसे पहले हम ये सीखेंगे कि ये हमारा nth root of UNITY क्या है, क्योंकि तभी हम इसको अच्छे ढंग से कर पाएंगे। क्लियर? तो टेबल में बात जान लेते हैं कि nth root of UNITY क्या होता है। तो सॉल्यूशन में हम शुरू करते हैं। Let x is equal to 1 की होल पावर 1 अपॉन एन, इसको बोलते हैं nth root. तो x की कितनी वैल्यू आएगी ये हमें चेक करना है। अब इस 1 को मैं लिख रहा हूँ पोलर फॉर्म में, कॉम्प्लेक्स नंबर में हमने इसको स्टडी किया, 0 प्लस आइटा साइन 0 की होल पावर 1 बाई एन। आप इसको ये भी लिख सकते हैं cos two r pi plus iota sine two r pi की होल पावर 1 बाई एन। यहां पर x is equal to 1 की पावर 1 बाई एन है। इस 1 को हम लिख सकते हैं cos 0 plus iota sine 0, polar form बोली जाती है कि पावर 1 बाई एन, ये भी पोलर फॉर्म है। तो यहां पर ये केवल हमको एक रूट देता है और हमें पता है जब nth root है, nth root हमने लिया है तो x की वैल्यू n आएगी। क्लियर? तो हम इसको यूज नहीं करते, इसको यूज करते हैं। तो मैं इसको हटा रहा हूं, मैंने केवल ये समझाने के लिए आपको लिखा था। अब यहां पर ये हम जानते हैं कि ये क्या होगा, cos 2 pi r upon n plus iota sine 2 pi r upon n, ये बनेगा। क्लियर? इसको मैं ऐसा लिख रहा हूं cos 2 pi upon n plus iota sine two pi upon n की होल पावर are. ये आर की जो वैल्यू होती है, मैं यहीं पर लिखता हूँ इसको, आर क्या होगा, where r is equal to zero हो सकता है, वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फोर भी हो सकता है, and so on n minus one तक इसकी वैल्यू कंसीडर की जाएगी, तो तभी हमें x की वैल्यू एन टाइप में मिलेगी। तो हम इसको ये जो मैंने cos two pi upon n plus iota sine two pi upon n लिखा है, इसको मैंने मान लिया अल्फा। इसको हमने क्या मान लिया, अल्फा मान लिया, जिससे कि हमें ये इजी सॉल्यूशन करने में हेल्प मिले। ये हमारा पोलर फॉर्म होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर में ये हमें सीखने को मिलता है। और की होल पावर are, ये हमारा x हुआ। अब अगर r की वैल्यू जीरो रखे तो हमारा x कितना आएगा, वन आएगा। R की वैल्यू अगर हम वन रखें तो अल्फा आएगा। R की वैल्यू अगर टू रखें तो अल्फा की पावर टू आएगी, और r की वैल्यू अगर हम थ्री रखें तो अल्फा की पावर थ्री एंड सोन, ये अल्फा की पावर एन माइनस वन तक आएगी। क्लियर, ये पॉइंट क्लियर हुआ। अब हमें ये सीखना है इसमें कि अगर अल्फा की power n minus one into alpha की पावर थ्री कर दिया जाए तो क्या आएगा। ये वैल्यू मैं तुम्हें सिखाता हूँ क्या आता है। देखो ध्यान देना, हम जानते हैं कि ये वैल्यू लिखी जाएगी अल्फा की power n minus one plus three, तो ये क्या बना, अल्फा की power n plus two. Clear. अब इसमें एक मजेदार पॉइंट ये है कि देखो अगर हम ए अल्फा की पावर एन ले दे तो क्या बनता है। ध्यान देना, मैं ये इस पॉइंट को क्लियर करके चलूंगा जिससे कि आपको जब हम टेबल बनाए समझ में आ जाए अच्छी तरह, कोई भी प्रॉब्लम ना आए। X is equal to alpha की पावर n क्या होता है। अब हम यहाँ पर, यहाँ पर ये r के स्थान पर देखो अल्फा हमने इसको कंसिडर किया था ना, तो ये रखते हैं कोस, पहले अल्फा की वैल्यू रख लेते हैं two pi, two pi upon n plus iota sine two pi upon n की होल पावर बना n. Clear. अब हम जानते हैं कि ये जो एन है वो यहाँ पर जाएगा, मल्टीपल में होगा, इस एंगल में भी मल्टीपल में आएगा, तो ये क्या आएगा, cos two pi n upon n plus iota sine two pi n upon n. N से एन कैंसिल, एन से एन कैंसिल, तो ये कोस टू पाई ये बना और plus iota sine two pi बना। क्लियर। अब हम इसकी वैल्यू अगर बात करें तो क्या होती है वन, और इसकी वैल्यू क्या होगी जीरो, तो इसका वैल्यू आया वन, अर्थात अल्फा की पावर एन का वैल्यू सदैव वन होगा। तो ये वैल्यू क्या लिखी जाएगी, अल्फा की पावर टू। क्लियर। तो ध्यान रखना, अगर यहाँ पर अल्फा की पावर एन माइनस वन या ऐसा मैं लिख देता हूँ अल्फा की पावर एन प्लस पी आता है, तो हम इसको वैल्यू को क्या लिखेंगे, अल्फा की पावर पी। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अगर अल्फा की पावर एन प्लस क्यू आता है तो हम क्या लिख देंगे, अल्फा की पावर क्यू। क्लियर। इस पॉइंट को समझाने का मेरा मीन्स ये था। हमने जो एक्स की ये वैल्यूज फाइंड आउट करी है ये क्या है, nth root of unity, तो हमें उसका सेट लेना है। ठीक है, हमें क्या करना है, सेट लेना है उसका। तो हम नेक्स्ट पेज पर सेट ले लेते हैं। G is equal to one alpha alpha square alpha की power three and so on alpha की पावर एन माइनस वन। तो ये जो सेट लिया है ये अंडर मल्टीप्लिकेशन चेक करना है कि ये सेट हमारा ABELIAN GROUP है या नहीं। तो यहाँ पर हम एक और पॉइंट लेंगे, वो पॉइंट क्या होगा कि हम ये चेक करना चाहते हैं कि इसका ऑर्डर कितना है। तो कितना ऑर्डर है, यहाँ पर वन, यहाँ पर अल्फा, यहाँ पर अल्फा की पावर टू, तो कितने एलिमेंट है ये, एन एलिमेंट है। तो इसका मतलब जी हमारा एन ऑर्डर का है। तो हम अब टेबल पर चलते हैं। क्लियर। अब हम टेबल बनाते हैं। हमने क्वेश्चन लिया है अंडर मल्टीप्लिकेशन, तो अंडर मल्टीप्लिकेशन साइन लगाओ। nth root of unity क्या है, वन है, अल्फा है, अल्फा की पावर टू है, अल्फा की पावर थ्री है एंड सोन अल्फा की power n minus two, alpha की पावर एन माइनस वन। यहाँ पर भी वन, अल्फा, अल्फा की पावर टू, अल्फा की power three and so on alpha की power n minus two, alpha की पावर एन माइनस वन।
अब हम यहाँ पर इस वन को सबसे मल्टीपल करते हैं।
वन अल्फा, अल्फा की पावर टू, अल्फा की power three and so on, alpha की पावर एन माइनस टू, अल्फा की पावर एन माइनस वन। फिर अल्फा को मल्टीपल करते हैं, यहाँ पर अल्फा, यहाँ पर अल्फा को अल्फा के साथ मल्टीपल करोगे अल्फा स्क्वायर, यहाँ पर अल्फा की पावर थ्री आ जाएगा, यहाँ पर अल्फा की पावर फोर, इस अल्फा को इसके साथ मल्टीपल करोगे तो ये आएगा अल्फा की पावर एन और माइनस वन, क्योंकि यहाँ पर अल्फा की पावर वन है, यहाँ पर एन माइनस टू है, तो जब मल्टीपल करते हैं तो पावर ऐड होती है, तो ये आ जाएगा। अब इसमें मल्टीपल करो तो ये आएगा अल्फा की पावर एन, ध्यान दीजिएगा।
अब अल्फा की पावर एन का मतलब क्या बताया मैंने अभी, वन, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे वन, तो आप इसको डायरेक्ट लिख सकते हो वन। क्लियर। अब यहाँ पर लेते हैं तो अल्फा स्क्वायर को वन से मल्टीपल करो, अल्फा की पावर टू, फिर यहाँ पर अल्फा की पावर थ्री, फिर यहाँ पर अल्फा की पावर फोर, फिर यहाँ पर अल्फा की power five, right, and so on करते हुए चले जाइए। क्लियर। यहाँ पर करोगे तो अल्फा की पावर ये क्या बनेगा, इसके साथ मल्टीपल करके अल्फा, अल्फा की पावर एन प्लस जीरो, क्योंकि यहाँ पर टू पावर है, यहाँ पर एन माइनस टू है, तो एन अल्फा की पावर एन बनेगा, और अल्फा की पावर एन का मतलब क्या हुआ वन, तो यहाँ पर हम वन डालेंगे। फिर अल्फा की पावर यहाँ पर मल्टीपल करो, अल्फा की पावर एन प्लस वन बनेगा, तो अल्फा की पावर देखो अल्फा की पावर एन प्लस वन का मतलब क्या होगा, अल्फा की पावर एन इंटू अल्फा, तो अल्फा रखा जाएगा। क्लियर। फिर इसको मल्टीपल करोगे, क्लियर, तो मैं इसको तेजी से कर देता हूँ। अब इसको अल्फा की power n minus two, alpha की पावर एन माइनस वन को अल्फा के साथ करोगे अल्फा की पावर एन माइनस वन आ जाएगा। अल्फा की पावर एन माइनस टू को यहाँ पर मल्टीपल करोगे तो अल्फा की पावर एन आएगा, जिसका मतलब हुआ वन। यहाँ पर मल्टीपल करोगे तो अल्फा की पावर एन प्लस वन, तो ये आ जाएगा अल्फा एंड सोन। यहाँ पर इसको और इसको मल्टीपल करोगे कितना आएगा, अल्फा की पावर एन माइनस टू और प्लस एन माइनस टू, तो इसको सोल्व करो तो ये कितना अल्फा की power two n minus four. Clear. अब टू एन माइनस फोर का मतलब क्या हुआ ये हमें समझना है। क्लियर। तो यहाँ पर ये आप इसको क्या लिख सकते हो, देखो ध्यान देना, यहाँ पर अल्फा की पावर टू एन माइनस फोर है। क्लियर। तो ये यहाँ पर आना है, यहाँ पर। क्लियर। तो यहाँ पर अल्फा की power two n minus four आ जाएगा, यहाँ पर अल्फा की power two n minus five आ जाएगा। क्लियर।
बात समझ में आई? जब हम इसको सोल्व करके लिखना चाहे तो क्या लिखेंगे, अल्फा की पावर एन इंटू अल्फा की पावर एन माइनस फोर। तो इसका मतलब क्या हुआ, वन, तो इसको अल्फा की पावर एन माइनस फोर भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ अल्फा की पावर एन माइनस फोर, और यहाँ पर क्या आ जाएगा, इसी प्रकार से अल्फा की पावर एन माइनस फाइव। अब इसको सोल्व करते हैं, यहाँ पर अल्फा की पावर एन माइनस वन, यहाँ पर वन आएगा, यहाँ पर अल्फा, यहाँ पर अल्फा की पावर टू, और जब इसको सोल्व करोगे तो इसका मल्टीपल यहाँ पर करो तो ये क्या आएगा, अल्फा की power n minus one into alpha की पावर एन माइनस टू। इसको सोल्व करके देखोगे क्या आएगा, alpha power two n minus three. तो यहाँ पर भी इस तरीके से ही सोल्व करोगे तो अल्फा की पावर एन माइनस थ्री बन जाएगा। तो यहाँ पर अल्फा की पावर एन माइनस थ्री, यहाँ पर अल्फा की पावर एन माइनस फोर। इस तरीके से हमें ये फाइंड आउट होगा। ये पॉइंट क्लियर हो गया, क्लियर। अब, अब हमें ये देखना है कि ये टेबल ABELIAN GROUP की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करती है कि नहीं। क्लियर। चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, क्लोजर प्रॉपर्टी। पहला पॉइंट है हमारा क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। तो हम चलते हैं इसकी डेफिनेशन को देखते हैं एक बार, जिससे कि आपको रिमाइंड हो जाएगा। क्लोजर प्रॉपर्टी क्या कहती है टेबल के अनुसार, if every element of table belongs to given set then given set satisfies closure property. अब हम ये चेक करते हैं। देखिए ये हमारा टेबल है, इस टेबल का हर एक एलिमेंट कहां पर बिलोंग कर रहा है, इसके अंदर बिलोंग कर रहा है। देखो यहाँ पर अल्फा की पावर वन है, अल्फा की पावर टू, अल्फा की पावर थ्री, अल्फा की पावर एन माइनस वन। तो इससे पहले कौन सी वैल्यूज रहेगी, अल्फा की power n minus two and so on, alpha की पावर एन माइनस थ्री, अल्फा की पावर एन माइनस फोर। इस तरीके से इसमें सब कुछ हमें मिलेगा। तो टेबल का हर एक एलिमेंट हमारा सेट के अंदर बिलोंग करता है, तो ये हमारा क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है। सेकंड, एसोसिएटिव। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के लिए मैंने बताया कि आप टेबल में क्या देखते हो, जो टेबल क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करती है वो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को भी सेटिस्फाई करती है। तो मीन्स हुआ कि ये एसोसिएटिव भी है। थर्ड पार्ट, थर्ड पॉइंट में हमें चेक करना है आइडेंटिटी। अब आइडेंटिटी को चेक करते हैं, उसकी डेफिनेशन मैं आपको दिखाता हूं।
देखिए एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, तो यहाँ पर ये क्या कहता है, the element to the left of the row identical to the top row is called an identity element in the set G under operation star. Clear, under operation star में तो हमने यहाँ पर क्या ऑपरेशन लिया है, मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पर हम मल्टीप्लिकेशन के अंडर में ये कहेंगे कि आइडेंटिटी क्या है। देखो इस टॉप रो के आइडेंटिकल ये रो है, इसके लेफ्ट पर जाइए, लेफ्ट पर कौन है, वन है, तो वन आइडेंटिटी हुई, तो वन is identity, one क्या हुई, आइडेंटिटी हुई ऑफ हमने सेट लिया है जी। अब हम फोर्थ या यूज करते हैं, इनवर्स चेक करते हैं। इनवर्स, इनवर्स को कैसे चेक करेंगे, अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन मैं आपको समझा देता हूं। देखो इनवर्स को चेक करने का क्या मेथड है। First of all we mark the identity elements in the table, then the element at the top of the column passing through the identity element in is the inverse of the element in the extreme left of the row passing through the identity element and vice versa. Mean चाहे आप कॉलम से ले लो चाहे रो से, बात एक ही होती है। वाइस वर्सा का मतलब होता है कि उल्टा सीधा एक समान रहना। अब यहाँ पर हम बात करते हैं, जैसे देखो हमने आइडेंटिटी देखी टेबल के अंदर, ये है वन, यहाँ पर ये है, यहाँ पर ये है, क्लियर। तो हमने कहा जहाँ पर आइडेंटिटी थी वहां पर मार्क कर दिया, this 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 this, right. तो अब हम इनका इनवर्स चेक करते हैं। अल्फा का इनवर्स क्या होगा, तो आप इधर से भी चेक कर सकते हो। अल्फा का इनवर्स देखना है तो अल्फा की कॉलम में जाओ, जहां पर आइडेंटिटी है वहां पर रुको, और फिर उस आइडेंटिटी की रो में एक्सट्रीम लेफ्ट देखो कौन है, तो एक्सट्रीम लेफ्ट दिस है, तो अल्फा का इनवर्स क्या हुआ, अल्फा की पावर एन माइनस वन। यहाँ पर भी चेक कर सकते हो। अल्फा का इनवर्स ऐसे चेक करो, अल्फा की रो में जाओ, यहाँ पर आइडेंटिटी आई, जिस रो में हमारी आइडेंटिटी है वहां पर रुको और आइडेंटिटी के कॉलम में टॉप पर जाओ। टॉप में कौन है, अल्फा की पावर एन माइनस वन, तो अल्फा का इनवर्स क्या हुआ, अल्फा की पावर एन माइनस वन। तो हम यहाँ पर इनवर्स ऑफ अल्फा क्या लिखेंगे, अल्फा की power n minus one. Alpha की पावर टू का इनवर्स क्या होगा, देखो रो में जाओ, अल्फा की पावर टू की रो में जाओ, आइडेंटिटी पर रुको उसकी कॉलम में और टॉप पर जाओ, क्या है अल्फा की power n minus two, alpha की पावर एन माइनस टू। फिर थर्ड देखो, इनवर्स ऑफ अल्फा की पावर थ्री क्या होगा, अल्फा की पावर एन माइनस थ्री हो जाएगा। देखो यहाँ पर अल्फा की पावर वन थी तो एन में से वन सब्ट्रैक्ट हुआ, अल्फा अल्फा की पावर टू थी तो एन में से टू सब्ट्रैक्ट हुआ, तो थ्री में से एन माइनस थ्री। आप इसी प्रकार से इनवर्स ऑफ अल्फा की पावर एन माइनस टू का अगर हम चेक करना चाहें तो देखो इसके रो में जाओ अल्फा की पावर एन माइनस टू में, तो यहाँ पर वन पर रुको और वन की कॉलम के टॉप पर जाओ अल्फा की पावर टू, तो ये एक दूसरे के इनवर्स होते हैं। अल्फा की पावर एन माइनस वन का इनवर्स क्या होगा, अल्फा की पावर वन। तो इसका मतलब है कि इनवर्स की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है। Property number five, commutative property. अब कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या है जरा उसको समझो। If the table is symmetrical about the principal diagonal then G is commutative under operation star. अब यहाँ पर हमने मल्टीपल लिया है तो हमें इस टेबल को देखना है कि ये प्रिंसिपल डायगोनल के अबाउट सिमेट्रिकल है कि नहीं। पहले प्रिंसिपल डायगोनल खींचो, ये हमारा प्रिंसिपल डायगोनल। अब देखते हैं डायगोनल के दोनों साइड में सेम डिस्टेंस पर सेम एलिमेंट है कि नहीं। देखो अल्फा अल्फा, इधर अल्फा स्क्वायर तो यहाँ पर भी अल्फा स्क्वायर, यहाँ पर अल्फा क्यूब तो यहाँ पर भी अल्फा क्यूब। क्लियर? तो ये सेम एलिमेंट हमको फाइंड आउट हो रहे हैं, तो हम कहेंगे कि ये कॉम्यूटेटिव है, तो इट इज कॉम्यूटेटिव, राइट। तो हेंस ये पांचों प्रॉपर्टीज हमारी सेटिस्फाई हो रही है, तो हम क्या कहेंगे, G under multiplication algebraic structure में लिख दिया is finite abelian group. Clear? ये हमारा प्रूफ हो गया, हेंस प्रूफ्ड। बच्चों ये क्वेश्चन हमारा पूरा हुआ। अगर आपको ये LECTURE VIDEO पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस करें जिससे कि आने वाली हर LECTURE VIDEO का पता आपको चल सके, और अपने दोस्तों को भी शेयर करें जिससे कि वे भी इसका लाभ ले सके। बच्चों मिलते हैं नए LECTURE VIDEO के साथ एक छोटे से ब्रेक के बाद।
अगर आपने अब तक यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।